बॉलीवुड स्टार शाहरुख खान की पठान मूवी में भगवा रंग पर फिल्माए गए गाने को लेकर चहुओर विरोध जारी है। सोमवार को राष्ट्रीय हिंदू परिषद ने जिला मुख्यालय पर प्रदर्शन कर ज्ञापन सौंपा। राष्ट्रीय हिंदू परिषद के पदाधिकारियों ने मांग की कि सेंसर बोर्ड इस फ़िल्म के उस सीन पर कैंची चलाए जो हिंदू भावनाओं को ठेस पहुँचाने के लिए भगवा रंग को गलत तरीके से दिखाया गया है। हिंदूवादी नेता गोविंद पाराशर विवादित बयानों को लेकर हमेशा सुर्खियों में रहते हैं। सोमवार को भी उन्होंने जिला मुख्यालय पर पठान मूवी में भगवा रंग पर फिल्माए गए गाने को लेकर धमकी भरा बयान दिया। उन्होंने चेतावनी भरे लहजे में जिला प्रशासन के साथ सिनेमाघर संचालकों से कहा कि अगर ये मूवी किसी भी सिनेमा हॉल में रिलीज़ हुई तो वे बर्दाश्त नहीं करेंगे।
आज जिस तरह से भगवा का अपमान किया है पठान मूवी में पादुकोण शाहरुख खान ने जिस तरह से शादी हद पार की है, पोस्टर जो रिलीज हुआ है, जिसमें एक गाना रिलीज हुआ है भगवा बदनाम, जिस भगवा के लिए हमारे संतों ने अपनी जान तक दे दी है, उस भगवा को हमारे भगवान राम, हमारे हनुमान जी पहन करते हैं, उस भगवान का अपमान शाहरुख खान पादुकोण और सेंसर बोर्ड ने जिस तरह से इस पिक्चर को रिलीज करने का ऑर्डर किया है, उसके लिए आज हमने ज्ञापन दिया है, डीएम साहब को अवगत कराई है। अगर डीएम साहब ने इस मूवी को आगरा शहर में रिलीज कराया या अगर किसी ने भी सिनेमा हॉल में ये रिलीज हुई मूवी, ये मूवी, तो आग लगाने का काम राष्ट्र हिंदू परिषद भारत करेगा। या तो हम जेल जाएँगे या इस मूवी को वो सिनेमा हॉल नहीं रहेंगे आगरा में, जिसमें ये सिनेमा हॉल में ये मूवी लगेगी।
हिंदूवादी नेता यही नहीं रुके, उन्होंने हिंदू समुदाय को चेतावनी देते हुए कहा कि भले ही उन्हें जेल क्यों ना हो जाए, वे भगवा रंग का अपमान करने वाली इस मूवी को देखने वाले हिंदू समाज के हर दर्शक के मुँह पर कालिख पोतने का काम करेंगे।
और जो भी हिंदू इस मूवी को देखने जाएगा उसका राष्ट्र हिंदू परिषद भारत मुंह काला कर, काला करने का काम करेगा। अब की आर पार मन बना लिया है राष्ट्र हिंदू परिषद भारत ने, या तो हम जेल में जाएंगे या इस मूवी को हम किसी भी सिनेमा हॉल में नहीं लगने देंगे। जिस तरह से ये अपमान हो रहा है हिंदू समाज का, ये अब हिंदू समाज सहन नहीं करेगा, क्योंकि हमारे हिंदुओं की सरकार है। हमारे जिस तरह से केंद्र में हमारी योगी मोदी सरकार है, योगी सरकार हमारी केंद्र में, उसके बाद भी हमारे भगवान का अपमान हो रहा है, भगवान का अपमान हो रहा है। ये राष्ट्रीय हिंदू परिषद भारत किसी भी तरह में सहन नहीं करेगा।
आपको बता दें कि बॉलीवुड अभिनेता शाहरुख खान और दीपिका पादुकोण अभिनीत पठान मूवी के एक गाने को लेकर हिंदूवादी संगठन आक्रोशित है। भगवा रंग पर फिल्माए गए इस गाने को लेकर चहुओर विरोध जारी है। सोमवार को राष्ट्रीय हिंदू परिषद ने जिला मुख्यालय पर प्रदर्शन कर ज्ञापन सौंपा। हिंदूवादियों ने जिला मुख्यालय पर नारेबाजी करते हुए इस मूवी को आगरा में रिलीज नहीं करने की मांग जिला प्रशासन से की। सी न्यूज के लिए विजय बघेल की रिपोर्ट।